शिक्षकों में जो आक्रोश उमड़ा, उस जबानी में मैंने प्रधानाध्यापक का महत्वपूर्ण पद छोड़ दिया और मैं मैदान में कूद गया और बिना अपने घर का एक पैसा पॉकेट का और किसी ठेकेदार इंजीनियर से कोई चंदा लिए शिक्षकों के आशीर्वाद से मैं विधान परिषद पहुंच गया। शिक्षकों के आग्रह पर मैंने त्याग पत्र दे दिया कि अब राजनीति में कूद जाना चाहिए, हमारे लिए प्रधानाध्यापक का महत्व कुछ भी नहीं है।
नौकरी छोड़ना एक बहुत बड़ा फैसला होता है और ऊपर से राजनीति में आना, क्योंकि इसमें सिक्योरिटी बहुत कम है कि आप सफल होंगे, आप नहीं होंगे, कार्यकर्ता की तरह ही जीवन आपकी चलेगी। तो कभी आपके गार्जियन ने या कहें कि परिजनों ने आपको कहा हो कि शत्रुघ्न तुम क्या कर रहे हो?
समाज का बेटा बनना चाहता हूँ, मुझे इजाज़त दीजिए और प्रणाम किया, त्याग पत्र जा कर के मैंने समर्पित कर दिया।
माँ ने कुछ नहीं कहा, अपने पिताजी का तो जिक्र किया।
माँ तो रोती रही जब तक मैं जीता ना, और जिस दिन मैं जीत करके आया तो कम से कम 10 किलोमीटर पैदल विजय यात्रा सफापुर भैरवार आसपास के हजार हजार लोगों ने विजय यात्रा निकाली और पहला प्रणाम माँ को करने गया तो माँ बहुत ही रोई, खुशी का वह रोना था।
2 अक्टूबर 1980 का वो दिन था जब स्कूलों का सरकारीकरण हुआ और वो स्पीच मुख्यमंत्री का पूरे राज्य के लोगों ने सुना।
डॉक्टर jagannath mishra इस राज्य नहीं देश का पहला मुख्यमंत्री, पहला जिसने खानगी माध्यमिक विद्यालयों का सरकारीकरण करने का दुस्साहस किया। माननीय Lalu प्रसाद के दरबार में मैं 18 वर्षों के बाद गया, 18 वर्षों के बाद। उसके कई कारण हो सकते हैं, उस पर प्रकाश नहीं डालूंगा। और जोड़ लीजिए माननीय Lalu जी 5 की भी इकाई रखे परिवार में तो 20 लाख, 25 लाख, 30 लाख परिवार। और पिछले चुनाव में ये लालटेन पर बटन दबाए थे ये लोग, और आप इसको फिर विरोधी बना रहे हैं। तो ये जो वेतन भोगी शिक्षक हैं, इनका जो काम करेगा, इनकी जो मांग मानेगा, वहाँ जाएंगे, हमारे नियंत्रण में नहीं रहेंगे।
भी हमसे भी लोग मिले और वो पूछ लें कि घर कहाँ है, आपने बताया बेगूसराय, तो एक बार को वो कहेंगे कि आप बदमाश हैं।
नहीं, यह अवधारणा
मतलब बताना होता है हमें कि भाई हम रामधारी सिंह दिनकर की जन्मभूमि से हैं।
जी
साल 2024 कहा जा रहा है कि सीपीआई जमीन पर तैयारी शुरू कर चुकी है। कम्युनिस्ट पार्टी चुनाव लड़ने के लिए मन बना चुकी है बेगूसराय लोकसभा क्षेत्र से। मतलब शत्रुघ्न प्रसाद सिंह तैयार हैं, उनकी पार्टी तैयार है बेगूसराय के लिए।
शत्रुघ्न प्रसाद सिंह को पार्टी को तो उम्र का ख्याल करना पड़ेगा, सेहत का ख्याल करना पड़ेगा, लेकिन अभी शत्रुघ्न प्रसाद सिंह का दिमाग, ईमानदारी की बात यदि मैं कहूँ आपके स्टूडियो में, तो शिक्षक आंदोलन का जब तक सम्मानजनक हम लोग निष्कर्ष नहीं निकाल लेते हैं, और राष्ट्रीय सम्मेलन नहीं कर लेते हैं, तब तक मेरे लिए ये लोकसभा की तैयारी में व्यक्तिगत उतरना, पार्टी तैयारी कर रही है।
हम्म। नमस्कार, बिहार तक देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं आशीष रंजन और हमारे साथ हैं हमारे सहयोगी इंद्रमोहन। मजरूह सुल्तानपुरी का एक शेर है, मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल मगर लोग आते गए और कारवां बनता गया। आज हमारे साथ न्यूज रूम में एक खास मेहमान हैं, वो मेहमान जो 80 के दशक में बिहार राजनीति के बड़े चेहरे गिने जाते हैं और आज भी शिक्षक आंदोलन के एक प्रखर नेता और प्रणेता शत्रुघ्न प्रसाद सिंह हमारे साथ हैं। उनका हम स्वागत करेंगे। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका बिहार तक पर।
बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग आज बहुत प्रसन्न हैं। जब छियानवे में लोकसभा आया था तो संसद के समक्ष मुद्दे में दिल्ली स्टूडियो में आया था दूरदर्शन में। आज दूसरा मौका है जब कुछ मैं नहीं हूँ राजनीति में, तो यह सौभाग्य और महान अवसर आप लोगों ने दिया, शुक्रिया अदा करता हूँ।
नहीं आ, सर, आप कुछ नहीं हैं तब भी हजारों लाखों की भीड़ आप शिक्षक आंदोलन में जुटा लेते हैं और हजारों शिक्षक आपके पीछे चलते हैं और कारवां बनता जाता है। इसीलिए मैंने मजरूह सुल्तानपुरी के शेर से इसकी शुरुआत की। बारह साल का आपका विधान परिषद का अनुभव, फिर उसके बाद लोकसभा, इस पूरी जर्नी को आप अपने राजनीतिक यात्रा को अभी कहां पाते हैं?
बारह साल जो मेरा जीवन रहा, मैं तो प्रधानाध्यापक था अवधेश आवासीय उच्च विद्यालय सफापुर में, और त्यागपत्र देकर मैं इसलिए गया क्योंकि खानगी विद्यालयों का सरकारीकरण कराने में जो योगदान रहा एक सिपाही के नाते, वो नारा था कि एकमात्र है मांग हमारी हाई स्कूल करो सरकारी। लेकिन उस सरकारीकरण के विरुद्ध एक अखिल भारतीय माध्यमिक शिक्षक महासंघ के महासचिव थे, उस समय विधान परिषद के भी सदस्य थे, वृंदा प्रसाद राय वीरेंद्र, उन्होंने याचिका दाखिल कर दी कि सरकारीकरण को निरस्त किया जाए, और इसलिए शिक्षकों में जो आक्रोश उमड़ा, उस जवानी में मैंने प्रधानाध्यापक का महत्वपूर्ण पद छोड़ दिया और मैं मैदान में कूद गया और बिना अपने घर का एक पैसा पॉकेट का और किसी ठेकेदार इंजीनियर से कोई चंदा लिए शिक्षकों के आशीर्वाद से मैं विधान परिषद पहुंच गया।
हम्म।
वह मेरे जीवन की राजनीतिक प्रथम उपलब्धि, प्रथम शुरुआत प्रारंभ हुई।
नहीं, वो आपको ऐसा कब लगा? मतलब एक कहते हैं ना कि एक क्लिकिंग पॉइंट होता है जहां से लगता है कि नहीं, अब इस रास्ते को मुझे छोड़ देना होगा, अब मेरे लिए राजनीति वाला रास्ता ज़्यादा बेहतर है। तो ये आपको कैसे लगा, कब लगा ये?
जो ही संघर्षों का, चूंकि उसमें हम लोगों ने लाठियां खाई थी, अश्रु गैस छोड़े गए थे, घोड़े हम पर चलाए गए थे, कोरे बरसाए गए थे, हजारों हजार शिक्षक महीनों महीनों जेल में थे। इतने सारे जिल्लतों के बावजूद हमें वह उपलब्धि मिली और उसको एक व्यक्ति ध्वस्त करने के लिए हाईकोर्ट चला गया। लगा कि हम अपनी रोजी रोटी के साथ खिलवाड़ नहीं करने देंगे, चाहे न्यायपालिका हो या कोई महान से महान हस्ती। और इसलिए शिक्षकों के आग्रह पर मैंने त्याग पत्र दे दिया कि अब राजनीति में कूद जाना चाहिए, हमारे लिए प्रधानाध्यापक का महत्व कुछ भी नहीं है।
मैं, मुझे ऐसा लगता है, आपका तो अनुभव इतना बड़ा है कि नौकरी छोड़ना एक बहुत बड़ा फैसला होता है और ऊपर से राजनीति में आना, क्योंकि इसमें सिक्योरिटी बहुत कम है कि आप सफल होंगे, आप नहीं होंगे, कार्यकर्ता की तरह ही जीवन आपकी चलेगी। तो कभी आपके गार्जियन ने या कहें कि परिजनों ने आपको कहा हो कि शत्रुघ्न तुम क्या कर रहे हो, क्योंकि हेडमास्टर होना, एक स्कूल का हेडमास्टर होना उस दौर में एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी।
नौकरी क्यों छोड़ रहे हो? बड़ी उपलब्धि।
मतलब मुझे अपने, मतलब हम सबको अपने हेडमास्टरों का नाम ताउम्र याद रहता है।
मेरे मुंह की बात आपने छीन ली। मेरे पूज्यवर पिताजी भी प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक थे और जब मैं यह फैसला लेने के लिए संकल्पित हो गया तो मैं पिताजी का आदेश लेने गया। पिताजी ने कहा कि देखिए, आप जिस पार्टी में हैं उस पार्टी में एक आध बार जीत जा सकते हैं, हरदम जीतने की कोई गारंटी नहीं होगी। और आप एक भूमिहीन बाप के बेटा हैं, पूरा परिवार आप पर ही निर्भर है।
हम्म।
मेरा पेंशन बहुत कम है, उसमें प्राइमरी मिडिल के शिक्षकों का बहुत ही कम पेंशन था, बहुत कम, इसीलिए इस पर परिवार चलेगा नहीं, आप ही पर परिवार चलेगा, कुछ सोचो बेटा।
हम्म।
का पिताजी <clears throat> एक और ये चालीस हजार शिक्षकों की माँ बेटी आश्रित सब हाहाकार करते रहेंगे यदि हाईकोर्ट का गलत फैसला हो गया।
हम्म।
मैं अब आपका बेटा तो रहूँगा ही, अब मैं समाज का बेटा बनना चाहता हूँ, मुझे इजाज़त दीजिए। और प्रणाम किया, त्याग पत्र जा कर के मैंने समर्पित कर दिया।
माँ ने कुछ नहीं कहा, अपने पिताजी का तो जिक्र किया।
माँ तो रोती रही जब तक मैं जीता ना, और जिस दिन मैं जीत करके आया तो कम से कम दस किलोमीटर पैदल विजय यात्रा सफापुर भैरवार आसपास के हजार हजार लोगों ने विजय यात्रा निकाली। और पहला प्रणाम माँ को करने गया तो माँ बहुत ही रोई, खुशी का वह रोना था। पूरे परिवार में आनंद छाया और पूरे राज्य में एक नौजवान नौकरी छोड़ करके आया, लोगों ने हाथों हाथ लिया।
ये तो आ, मेरे प्रारंभिक राजनीतिक जीवन की संघर्ष यात्रा रही।
देखिए, माँ का नाम आते ही हर कोई भावुक हो उठता है।
<laughs>
अगर मैं सही हूं तो 2 अक्टूबर 1980 का वो दिन था जब स्कूलों का सरकारीकरण हुआ और वो स्पीच मुख्यमंत्री का पूरे राज्य के लोगों ने सुना, जिस तरह से भी सुना, और आज भी उस स्पीच की चर्चा होती है। तब आप बीमार थे, वो वाक्या क्या था जब स्कूलों का सरकारीकरण हुआ, तब शत्रुघ्न बाबू कहाँ थे और मुख्यमंत्री को वो ऐलान क्यों करना पड़ा? उस कॉन्सेप्ट को बिहार की जनता समझना चाहती है।
डॉक्टर jagannath mishra इस राज्य नहीं देश का पहला मुख्यमंत्री था, पहला जिसने खानगी माध्यमिक विद्यालयों का सरकारीकरण करने का दुस्साहस किया। और वह आदमी इतना उदार था, मेरा इतना सम्मान करता था कि अध्यादेश की क्या भाषा होगी सरकारीकरण की, वह अपने उच्चाधिकारी को मेरे पास भेजता था कि जरा इसको देख लीजिए शत्रुघ्न बाबू, इसमें कहीं अशुद्धियाँ, कानूनी पहलू भी देख लीजिए और भाषागत वैयाकरणिक भी देख लीजिए शुद्धता है कि नहीं। यह सम्मान। लेकिन उस कठिन संघर्ष की यात्रा मुझे बहुत ही महंगी पड़ी। मैं टीबी से ग्रस्त हो गया और मुझे बेगूसराय संघ भवन में ही लेना, शरण लेने के लिए बाध्य कर दिया चिकित्सक ने। डॉक्टर पी गुप्ता ने मेरी जान बचाई। और जिस दिन सरकारीकरण का जश्न श्री कृष्ण स्मारक भवन मनाया जा रहा था, डॉक्टर jagannath mishra ने कहा कि वह सिपाही नहीं, शिक्षकों का मसीहा आज मरण सैया पर है, आज उसको यहाँ रहना चाहिए। मैं उन्हें माला पहनाता और गर्वान्वित होता कि उनके कारण, उनके नेतृत्व में जो लड़ाई लड़ी गई, सम्मान के पात्र सबसे ज़्यादा हुए हैं और ये शिक्षक भी सम्मान के पात्र हैं। इसलिए जग, डॉक्टर jagannath mishra को तो हम लोग भूल ही नहीं सकते। जब कभी मैं जाता था उनके मिलने के लिए तो खुद मुझे रिसीव करने के लिए राज्य का पहला मुख्यमंत्री था जो चला आता था द्वार पर और विदा भी करता था तो भी विदा करने गया। और दूसरा जननायक कर्पूरी ठाकुर भी रिसीव करते थे और विदा भी करते थे। यूँ nitish kumar की भी यह शिष्टता है, लेकिन nitish kumar ने अभी तक कुछ दिया नहीं, सम्मान जरूर किया है, शिष्टता जरूर है इनमें कर्पूरी जी के, लेकिन डॉक्टर jagannath mishra और कर्पूरी ठाकुर ने दोनों ने हमको दिया। कर्पूरी ठाकुर के पास जब मैं गया कि कम से कम देश में पहला मुख्यमंत्री हुआ सरकारीकरण का, बिहार गरीब राज्य है, यहाँ के बच्चों को माध्यमिक स्तर तक कर्पूरी जी निःशुल्क शिक्षा कर दी, देश का दूसरा और इस मामले में पहला मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर होगा indramohan जी, जिसने माध्यमिक शिक्षा तक की निःशुल्क शिक्षा, जबकि भारत के संविधान में जो नीति निर्देशक तत्व है उसमें केवल प्राथमिक तक निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था थी, लेकिन कर्पूरी जी ने माध्यमिक स्तर तक निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की। इन दोनों को तो मैं मरते दम तक भूल नहीं सकता।
एक सवाल, चूंकि आपने कई मुख्यमंत्रियों का दौर देखा और सबसे बड़ी बात है कि शिक्षक रहते हुए भी और शिक्षक संघ से जुड़े रहते हुए भी आपने शिक्षा का पूरा दौर देखा, आपके नज़र से सबसे अच्छा शिक्षा के लिहाज से किनका कार्यकाल था जिन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा काम किया, शिक्षकों के क्षेत्र में नहीं, स्कूल की उस पूरी बनावट को, स्ट्रक्चर को, छात्रों के आने को लेकर पढ़ाई के स्तर को, उसमें उन्होंने बहुत महत्वपूर्ण काम किया? चूंकि आपने एक लंबा कार्यकाल देखा मुख्यमंत्रियों का।
देखिए, पहला तो नंबर मैं डॉक्टर jagannath mishra को ही दूंगा, दूसरा नंबर nitish kumar को बाह्य संरचना के मामले में दूंगा।
हम्म।
साइकिल के लिए, पोशाक के लिए, छात्रवृत्ति के लिए, भवन निर्माण के लिए, और खास करके लड़कियों को जो साइकिल की व्यवस्था की माननीय मुख्यमंत्री nitish kumar ने, जब विद्यालय ड्रेस में जब बेटियां पंक्तिबद्ध चलेगी गांव में, देहात में, तो मन प्रसन्न हो जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये nitish kumar का कमाल मैं मानता हूं। आज भी शिक्षकों के लिए नहीं कुछ किया उन्होंने, सारी व्यवस्था चौपट कर दी, लेकिन इन क्षेत्रों में इसको हम एक्सटर्नल स्ट्रक्चर कहते हैं, लेकिन जो इंटरनल स्ट्रक्चर है शिक्षकों के लिए, जब तक आप बेहतर सेवा शर्त नहीं देंगे, जब तक संत किसी भी सेवा में indramohan जी, जब तक आपको जो आकर्षक वेतनमान है, जो प्रोन्नति का प्रावधान है, वो बेहतर नहीं है, तनाव मुक्त होकर के छह छह महीने तक वेतन नहीं आप देते हैं, तो शिक्षक की चिंता लगी रहती है कि कब वेतन आएगा, कब आवंटन आएगा।
हम्म। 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 हम्म।
इसीलिए सरकारीकरण से लाभ था, कोषागार से वेतन हम लोगों को मिलता था पहली तारीख, दूसरी तारीख।
हम्म।
अब तो छः छः महीना तक दोहते रहते हैं कि कब आवंटन आएगा सर, इस जिला में आवंटन छः महीना से नहीं आया, चार महीना से नहीं आया, तीन महीना से नहीं आया। इसमें शिक्षक कभी भी 2006 से तनाव मुक्त होकर के नहीं पढ़ा रहा है।
नहीं, आपने अब चूंकि आंदोलन की बात कर दी, अभी भी शिक्षक आंदोलन चल रहा है, अम, हमने पूरा एक दौर देख रहे हैं लगातार और bihar tak लगातार उसको कवर भी कर रहा है। मतलब हम कह सकते हैं कि bihar tak शिक्षकों की आवाज़ तो बना हुआ है जो लगातार उनके हर पहलुओं पे बात कर रहा है। आप उसकी अगुवाई कर रहे हैं। सरकार ने अब 25 तारीख की एक डेट भी दी है, कहा है कि सभी धड़ों से वो मिलेंगे, बातचीत करेंगे। तो आपको क्या लगता है, क्या ये आंदोलन सही दिशा में जा रहा है?
ये आंदोलन का ही दबाव हुआ, जन दबाव। और 10 तारीख को जिस दिन विधानमंडल का सत्र प्रारंभ हुआ तो महागठबंधन की बैठक विधानसभा में भी लोकसभा की तरह सेंट्रल हॉल है, तो वहाँ माननीय मुख्यमंत्री जी ने खास करके वामपंथी विधायकों और कांग्रेस विधायक दल के नेता शकील साहब के दबाव पर ही कहा कि आप शिक्षकों से वार्ता कीजिए और इस तरह से जो 2023 नियमावली आपने बना दी, यह अराजकतापूर्ण है, बहुत सारी त्रुटियां इसमें हैं। आपको पहले नियोजित शिक्षक जो 4 लाख हैं उनको राजकर्मी का दर्जा देना चाहिए। और दूसरा दबाव उन्होंने दिया था, जो पहले आपने लिख दिया उसमें कि बिहार के अस्थाई जो वासी हैं उन्हीं को हम नियुक्ति पत्र देंगे, लेकिन बाद में पता नहीं कहाँ से क्या उनको डर भय हो गया, एकाएक कर दिया कि नहीं पूरे देश के लिए हम बाजार खोल देंगे। अनावश्यक सरकार ने ही यह उबाल और आक्रोश पैदा कर दिया बिहार के बेकार नौजवानों के लिए। लेकिन तब सरकार ने घोषणा की और विधान परिषद में भी बाजाबता संसदीय कार्य मंत्री विजय चौधरी ने हमारे प्रोफेसर संजय कुमार सिंह एमएलसी तिरहुत के और संजीव कुमार कोसी क्षेत्र के एमएलसी और भी अनेक दूसरे दल के भी एमएलसी के दबाव पर उन्होंने घोषणा की कि माननीय मुख्यमंत्री ने कहा है कि बंगलौर से वे लौटते हैं 18 के बाद, वो तिथि तय करके हम महागठबंधन से भी बात करेंगे और शिक्षक संघ के नेताओं से भी बात करेंगे। इसीलिए तब तक हम लोगों ने कोई आंदोलन की तिथि निर्धारित नहीं की है। लेकिन इस बीच उन्होंने जिसको बहाल करके रखा है विभाग में अपर मुख्य शिक्षा
हाँ, मैं इसी सवाल पे आने वाला भी था कि अधिकारी को लेकर भी काफी सवाल उठ रहे हैं,
जी जी। जी जी तो ये
उनके कई फैसले को लेकर भी सवाल उठ रहे हैं।
कई फैसले, और इसमें जब शांतिपूर्वक आंदोलन हुआ, पटना जिला प्रशासन ने वरीय पुलिस अधीक्षक का हमारे पास सबूत है और उनका बयान है टीवी में, आपका भी bihar tak में है और भी कई नेशनल चैनल में, कि शिक्षकों ने अपने चरित्र के मुताबिक शांतिपूर्ण धरना प्रदर्शन किया, विधि व्यवस्था की कोई समस्या नहीं हुई। और तब स्पष्टीकरण पूछी जा रही, 100 से ज़्यादा शिक्षकों पर निलंबन की कार्रवाई हो चुकी है। ये दंडात्मक कार्रवाई से उकसावापूर्ण माहौल बनता है और जो सकारात्मक संदेश गया महागठबंधन विधान परिषद की घोषणा से, उसको नकारात्मक में दुस्साहस कर रहा है। और माननीय मुख्यमंत्री पता नहीं किस कमजोरी से इस शख्स को मना नहीं कर रहे हैं।
यही वजह है कि आपकी मुलाकात Lalu प्रसाद यादव से होती है, वहां से एक बातचीत का सिलसिला जो है वो शुरू होता है और आज सरकार कहीं ना कहीं इस मामले में झुकती दिख रही है। Lalu प्रसाद से आपकी मुलाकात हुई, शिक्षक प्रतिनिधियों की मुलाकात हुई, इस मसले पर उन्होंने क्या कुछ आश्वासन दिया?
देखिए, माननीय Lalu प्रसाद के दरबार में मैं 18 वर्षों के बाद गया, 18 वर्षों के बाद।
उसके कई कारण हो सकते हैं, उस पर प्रकाश नहीं डालूंगा। और उन्होंने कहा भी कि आप 18 साल के बाद जोड़ करके आए हैं। कहा जी आज चूँकि आप सरकार में हैं, आपके पुत्र तेजस्वी जी उप मुख्यमंत्री हैं और आपने जो घोषणा पत्र बनवाया था, खास करके महागठबंधन का घोषणा पत्र, ये जो किताब आपकी है, इसमें आपके साथ जितने भी दल आए थे उस चुनाव में, सबों का फैसला है कि हम नियोजित शिक्षकों की सेवा स्थायी करेंगे, समान कार्य के लिए समान वेतन देंगे। ये लिखा हुआ है, पढ़ लीजिए। आप इससे मुकर गए। समान कार्य का समान वेतन की बात तो छोड़िए ही, आप राजकर्मी का दर्जा देने के लिए आपके पुत्र कैबिनेट में बैठ करके फैसला कर लिया, जो नया बहाल होगा उसको देंगे राजकर्मी का दर्जा, आ इनको नहीं देंगे। इनको क्या लिख दिया? लिख दिया वो अधिनियम जो नियमावली है उसकी धारा 8 में कि ये पात्र होंगे आयोग की परीक्षा देने में, और जब पात्र होंगे तो नई नियुक्ति होगी, नई नियुक्ति होगी तो 2 साल का प्रोबेशन होगा, तो जितनी वेतन वृद्धि है, 20 साल की जो वरीयता है, 16 साल की वरीयता है, सब समाप्त हो गई। ऐसे दुनिया में कोई सेवा शर्त नहीं है। आप लोग यहाँ काम करते हैं इंडिया टुडे ग्रुप में, जितनी तनख्वाह है, कहे एक दिन मैनेजमेंट कि आपको हम घटा देंगे, यह परीक्षा दे दीजिए, आप लोग कोई तैयार नहीं होंगे। हाँ, बेहतर जहाँ ऑफर आपको मिलेगा दूसरी कंपनी में जा सकते हैं, लेकिन जो मजदूरी मिल रही है उसको घटा करके कहे कि आप परीक्षा दीजिए, नहीं तो घटा देंगे। और परीक्षा देने के बाद भी जो वेतनमान उन्होंने घोषित किया है वह भी घटिया वेतनमान है, कहीं से सरकारी वेतनमान नहीं है। इसलिए हमको आक्रोश है। सब 4 लाख और जोड़ लीजिए, मान लीजिए Lalu जी 5 की भी इकाई रखिए परिवार में तो 20 लाख, 25 लाख, 30 लाख परिवार। और पिछले चुनाव में ये लालटेन पर बटन दबाए थे ये लोग, और आप इसको फिर विरोधी बना रहे हैं। तो ये जो वेतन भोगी शिक्षक हैं, इनका जो काम करेगा, इनकी जो मांग मानेगा, वहाँ जाएंगे, हमारे नियंत्रण में नहीं रहेंगे। आपको मौका है, आप सरकार में हैं, nitish जी से बात कीजिए कि पुराने शिक्षक जो हैं नियोजित, उनको बिना शर्त बिना परीक्षा घोषित कीजिए राजकर्मी का दर्जा। हम Lalu जी के यहाँ भी गए, उनके प्रदेश अध्यक्ष राजद के जगदा बाबू के यहाँ भी गए, उमेश कुशवाहा जी के यहाँ हमारे प्रतिनिधि मंडल गए, भाजपा के भी दरबार में प्रतिनिधि मंडल गए। कोई भी कांग्रेस सदाकत आश्रम में तो मैं खुद गया, अपने कई साथियों के साथ गया। अखिलेश प्रसाद सिंह से शकील साहब, कोई भी राजनीतिक दल कहेगा कि हमारे यहाँ नहीं आए, इस बार मैंने पचास साल के संघर्ष के जीवन में मैं ये द्वारे द्वारे नहीं भटकता था, लेकिन इस बार चूंकि मेरी ज़िंदगी का यह अंतिम अरमान है मोहन बाबू कि ये हमारा संघर्ष और अरमान, ये दोनों का जो तालमेल हम करके देखते हैं, कहा अंतिम सांस हमारी तभी छूटेगी जब हमारे चार लाख शिक्षकों को राजकर्मी का दर्जा। तो ऐसा नहीं बोलिए शत्रुघ्न बाबू का, वैसा क्यों नहीं बोलेंगे? आपके रहते और इतनी अराजकता हो रही है, पूरा पठन पाठन का माहौल बर्बाद हो रहा है, इसको रोकिए, नहीं तो कसूरवार आप लोग हो।
चूँकि आपकी Lalu यादव से मुलाकात हुई, तेजस्वी को लेकर बातचीत भी हुई, अब बातचीत थोड़ी राजनीति की तरफ मूव करते हैं। तमाम दर्शकों को बता दें कि हम तीनों में एक बात कॉमन है कि हम तीनों लोग जो हैं वो बेगूसराय से ही आते हैं, तो चर्चा राजनीति की करते हैं। चूँकि बेगूसराय को लेनिनग्राद की धरती कहते थे और लेकिन अब खिसक रही है वो ज़मीन जो है। पिछले लोकसभा चुनाव में कन्हैया चुनाव लड़े, लेकिन बुरी तरीके से कह सकते हैं कि लोकसभा चुनाव में वो हार हुई। गिरिराज सिंह वहाँ से चुनाव जीते। कभी आप भी वहाँ से सांसद रहे। आ, लेकिन एक मैं बेसिक सवाल आपसे करता हूँ शत्रुघ्न जी कि आ, बेगूसराय आप किसी भी देश के किसी आम नागरिक से पूछिए जो बिहारी नहीं है, आप उससे कहिए कि बेगूसराय, तो वो कहेगा कि बंदूकों वाला क्षेत्र, वो कहेगा कि रंगबाजी वाला क्षेत्र। सांसद तो आप भी रहे, आखिर विकास में चूक कहाँ हो गई?
विकास में चूक तो हम तो कभी सरकारी दल में रहे नहीं, लेकिन विकास में चूक का जो छियानवे में मुझे जब बलिया लोकसभा क्षेत्र से निर्वाचित किया वहाँ के मतदाताओं ने, तो बहुत जल्दी फिर जा कर के उपचुनाव हो गया। लेकिन जितने दिनों तक मौका मिला, मैंने जो बरौनी तेल शोधक कारखाना है चौंसठ में वह स्थापित हुआ। वहाँ जाते ही पेट्रोलियम कंसल्टेटिव कमेटी का सदस्य मुझे पार्टी ने बनाया लोकसभा में।
लोकसभा में।
वहाँ हमारे स्वर्गीय सूर्य नारायण सिंह सलाहकार समिति के हुआ करते थे। उस समय तक छः लाख मिलियन मैट्रिक टन ही शोधन क्षमता थी रिफाइनरी की, और हमने संघर्ष करते करते पेट्रोलियम मिनिस्टर बालू साहब थे, टी आर बालू साहब, उनको ला करके दिखाया और हमने उतने कम समय में छः से दस लाख मिलियन मैट्रिक टन उसकी शोधन क्षमता में विकास करवाया।
हम्म।
उसी तरह से मैंने पहला प्रश्न किया था, माननीय अध्यक्ष महोदय थे पी एस संगमा साहब, कि हम दिल्ली घूम करके देख रहे हैं अध्यक्ष महोदय, कहीं मकई का कोई पौधा हमको दिखलाई नहीं पड़ रहा है, और हमारा जो जिला है बिहार में सर्वाधिक मकई उत्पादक क्षेत्र है, जो इसमें लिखा हुआ है दिल्ली में मक्का निदेशालय, अब मकई का कहीं देखबे नहीं करते हैं, कोई खेती करता है।
हम्म।
आस पास भी हम घूम करके देख लिए, कहाँ बुआरी चले गए, अगल बगल चले गए, कहीं मकई नहीं दिखाई पड़ा। तो इसलिए चतुरानंद मिश्र हमारे कृषि मंत्री थे, मैं तो अंतिम पंक्ति में बैठने वाला नया युवक था लोकसभा में, लेकिन संगमा साहब मुझको मास्टर साहब मास्टर साहब कहते थे। कहा तो क्या चाहते हैं? हम कहा चाहते यही हैं कि बेगूसराय में कम से कम क्षेत्रीय मक्का निदेशालय की स्थापना हो। सर जमीन है, माननीय कृषि मंत्री हैं भारत सरकार के, चलें हम लोग जमीन इनको दिलवा देंगे, एक पैसा लगने वाला नहीं है। और उतने कम दिनों में indramohan बाबू मक्का अनुसंधान केंद्र कुशमहोत में, जो नाव कोठी को आप जानते हैं, आपके गांव के बगल में है, उन्हीं की अधिशेष भूमि थी और उस पर हम लोगों ने मक्का अनुसंधान केंद्र, बिहार का पहला मक्का अनुसंधान केंद्र बन रहा है।
हम्म।
उसके बाद हमारे क्षेत्र में, खास करके बलिया लोकसभा क्षेत्र में दूरभाष केंद्र नहीं था। अब न मोबाइल हो गया, वो सब टेलीफोन का सिस्टम अब खत्म हो गया आज के ज़माने में। तो अब सत्रह प्रखंड मुख्यालयों में दूरभाष केंद्र स्थापित करवा दिया। यहाँ से मेंबर सर्विस हुआ करता था, दूरसंचार मंत्री के बाद जो चेयरमैन अब ट्राई हुआ है, उस समय था मेंबर सर्विस शंभू प्रसाद।
हम्म।
कहा क्या छोटा सा टाउन में हमको लेकर जाइएगा? उनका टाउन नहीं है, इंटरनेशनल है। रामधारी सिंह दिनकर, डॉक्टर रामशरण शर्मा की धरती है हुआ। बर, बरौनी रिफाइनरी बिहार में, हमारे यहाँ औद्योगिक क्षेत्र में, चलिए आप हवाई जहाज से ले चलेंगे। और देखा उन्होंने तो वो तुरंत अट्ठारह करोड़ की स्वीकृति दे दी। अब तमाम अलौली से लेकर के बेगूसराय के क्षेत्रों में हुआ। उसी तरह से उस समय चलता था जवाहर रोजगार योजना, फिर हुआ सुनिश्चित रोजगार योजना।
हम्म।
बेगूसराय जिले के बेगूसराय और मटिहानी में था, बाकी बछवाड़ा से लेकर शाहपुर कमाल तक कहीं रोजगार योजना थी नहीं। मैं चला गया फाइल देखने, बहुत ईमानदार आदमी था, एक आई एस यहाँ ग्रामीण विकास विभाग कहा जो लिख दिया कृष्णा शाही ने कि सब नक्सलबाड़ी क्षेत्र है इसीलिए नहीं हुआ। हम कहा तो, तो नक्सलबाड़ी का भी एक, एक बाढ़ग्रस्त के लिए योजना है, एक नक्सलबाड़ी की भी योजना है। हम कहा वही दोनों दे दीजिए, चलिए नक्सलबाड़ी में ही। तो सभी क्षेत्रों में सुनिश्चित रोजगार योजना जो था ही नहीं, मैंने गंडक के उस पार किसी ब्लॉक में सुनिश्चित रोजगार योजना नहीं थी। इसलिए गिनाने लगेंगे तो बहुत समय लगेगा।
नहीं, ओवरऑल लेकिन इमेज नहीं बदली शहर का, इमेज नहीं बदला। शहर के इमेज को लेकर आज तक हाँ, मतलब ये दिक्कत है कि
सवाल उठता रहता है हमेशा।
देखिए
बेगूसराय, मतलब हमें भी, हमसे भी लोग मिले और वो पूछ लें कि घर कहाँ है, आपने बताया बेगूसराय, तो एक बार को वो कहेंगे कि आप बदमाश हैं।
नहीं, यह अवधारणा
मतलब बताना होता है हमें कि भाई हम रामधारी सिंह दिनकर की जन्मभूमि से हैं।
जी हमारे यहाँ रामधारी सिंह दिनकर राष्ट्रीय कवि ने अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त केवल डॉक्टर राम शरण शर्मा ही नहीं है, सांस्कृतिक क्षेत्र में अभी जो इप्टा का हमारा सांस्कृतिक मंच है, या उसके पहले भी कितने साहित्यिक, कितने कवि और कितने इंजीनियर, आईएएस आईपीएस को यदि गिन लीजिए तो कई गांव ऐसे हैं जहां एक दर्जन से ज़्यादा आईएएस आईपीएस है।
हम्म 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 सही है।
इसलिए इस अवधारणा को हम लोगों ने बदलना शुरू किया है।
हम्म
लेकिन यह जो लुम्पेन कल्चर का डेवलपमेंट हो गया है, ये अपसंस्कृति भोगवादी प्रवृत्ति जो है इस पूंजीवादी व्यवस्था के कारण, यह जो ललक है कि तुरंत हम लखपति हो जाएं, कुबेरपति हो जाएं, धन पशुओं का जो ये बाजारीकरण वाला जो चल गया है तंत्र, यह निश्चित तौर पर नई पीढ़ियों को बदनामी के रास्ते पर और बिना विकास की बात छोड़िए, विनाश के रास्ते पर ले जाने वाली अपसंस्कृति भोगवादी संस्कृति।
हम्म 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 हम्म। आपने कहा धन पशु वाली बात, अब जरा उसको लोकसभा चुनाव से जोड़ कर देखते हैं। पिछला लोकसभा चुनाव कन्हैया चुनावी मैदान में थे, क्राउड फंडिंग की गई, खूब पैसा आया, पार्टी ने हर स्तर पर शहर में पैसा जुटाया, खूब खर्च भी देखा गया, खर्च सब तरफ से हो रहा था। तो जिस जिन पार्टियों को कहा जाता था कि वो पैदल चल के चुनाव लड़ लेते थे बिना किसी सुविधा के, तब भी वो चुनाव में अपना पताका फहराते थे। अब जरूरत तो उनको भी है,
इवन मैं आप ही हम्म।
दिक्कत है जो पूंजी पूंजी जी ने पूंजीवादी दलों ने जो नीतियां बनाई, जातिवादी नीति और पैसा इकट्ठा करो, चाहे
इमेज तो उन्होंने भी नहीं बदला। हम्म हम्म
ये कितना भी अनैतिक क्यों नहीं हो,
हम्म
और ठेकेदार की संस्कृति पैदा करो, इंजीनियरों को भ्रष्ट बनाओ, उस अस्वस्थ प्रतियोगिता में वामपंथी पीछे रह गए, इसको हम लोग स्वीकार करते हैं।
हम्म हम्म
और आज भी जो चुनाव लड़ते हैं हम लोग, उसमें आधी रोटी खा करके कम्युनिस्ट पार्टी के समर्थक हमारी जनता आज भी चंदा देती है और उसी के भरोसे हम लोग चंदा। हाँ, कुछ ऐसे मित्र हैं, कुछ ऐसे सहयोगी हैं, सहानुभूति रखने वाले हैं, वो कुछ अच्छी रकम भी दे जाते हैं पार्टी ऑफिस। लेकिन हमारे यहाँ यह परंपरा है, यह पिछले दिनों से कुछ हमारे यहाँ इस तरह से परंपरा कुछ कमज़ोर हुई है, लेकिन हम उस संस्कृति में, जातिवादी या पूंजीवादी संस्कृति में नहीं आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन हमारे लिए यह एक चुनौती है जो आपका सवाल है कि इस अवधारणा को हम लोग बदलने का प्रयास कर रहे हैं।
वाम दलों से चूक कहाँ हो रही है? क्या वो अपनी बातों को ठीक ढंग से जनता तक पहुंचा नहीं पा रहे हैं, या कहें कि ये एक एज गैप हो चुका है इस दल के बीच और नए वोटरों के बीच? ये बड़ा कम्युनिकेशन गैप भी दिखता है, खास करके बेगूसराय जैसी, जिसे कभी कहते थे कि ये लेनिनग्राद की धरती है, आठ आठ आप विधानसभा जीत जाते थे, लेकिन अब जो है ये बड़ा मुश्किल लगता है।
लेनिनग्राद है, मिनी मास्को है।
संघर्ष में आप दूसरे तीसरे नंबर पे चले जाते हैं। कन्हैया जैसे नेता जिसकी काफ़ी चर्चा हुई, पूरा देश चुनाव प्रचार के लिए वहां जुटा, लेकिन वोट अब वो अपने बूथ पर भी नहीं जीत रहे थे। तो ये तो बड़ा सवाल है।
जब शत्रुघ्न प्रसाद सिंह चुनाव लड़ रहे थे तो हारे भी तो हम द्वितीय स्थान पर।
हम्म।
यही इस बार ही दुर्भाग्य हुआ हम लोगों के साथ कि हम बहुत ज़्यादा मतों से जनता का हम मत प्राप्त नहीं कर सके। ये जो भाजपा वालों ने देशद्रोही देशद्रोही करके इल्ज़ाम मढ़ दिया, जनता के मन में वह बात बैठ गई और उसको हटाने में हम लोग सफल नहीं हो सके।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
ये बहुत बड़ा कारण है। लेकिन हम लोगों से चूक का सवाल नहीं है, हम लगातार जनता से हैं, लेकिन अब गांव-गांव में कुछ ऐसे नौजवान की पीढ़ी हो गई है जो उन्मादी हो गए हैं, जो उन्मादी हो गए हैं, उनके उन्माद को तोड़ने के लिए जमीन पर फिर से संघर्ष और नई पीढ़ी का निर्माण करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
यह बहुत ही कठिन सवाल है और गहरी चुनौती है। इसका जब तक हम मुकाबला नहीं करेंगे तो राजनीति में आगे बढ़ना हमारे लिए बहुत ही कठिन है।
ठीक है, साल 2024 कहा जा रहा है कि सीपीआई जमीन पर तैयारी शुरू कर चुकी है। कम्युनिस्ट पार्टी चुनाव लड़ने के लिए मन बना चुकी है बेगूसराय लोकसभा क्षेत्र से।
चुनाव तो लड़ेंगे ही कम्युनिस्ट पार्टी, बिहार की पार्टी लड़ेगी, देश की पार्टी लड़ेगी, इसलिए उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और अभी तो शिक्षक आंदोलन बहुत बड़ा चल रहा है बिहार में, और कम्युनिस्ट पार्टी के सामने सबसे बड़ा सवाल है शिक्षक का आंदोलन। फिर बेगूसराय में हम छात्रों का राष्ट्रीय महाधिवेशन करेंगे सितंबर में। इन दो व्यस्तताओं के बाद ही हमारे जैसा लोग जमीन पर जा सकेगा जनता के बीच। ऐसे पार्टी ने तैयारी प्रारंभ कर दी है। प्रखंड से लेकर के हमारी बैठकें हो रही हैं, बूथ के अनुसार भी जवाबदेही बांट दी गई है। ये तैयारी हमारी प्रारंभ है 2024 के लिए और महागठबंधन के साथ लड़ाई मजबूती से होगी। और जब जब महागठबंधन के साथ हम विधानसभा लोकसभा लड़े हैं तो हम लोग जीत करके गए हैं विधानसभा और लोकसभा। छियानवे में भी महागठबंधन का मैं उम्मीदवार था, छियानवे में भी मेरी जीत महागठबंधन के सहयोग से हुई थी। ये तो हम लोग इसका टेस्ट ले चुके हैं।
और इसलिए लेकिन महागठबंधन के भी कार्यकर्ताओं को, दलों को जमीन पर उतारना पड़ेगा, दूसरे दलों की तरह।
मतलब शत्रुघ्न प्रसाद सिंह तैयार हैं, उनकी पार्टी तैयार है बेगूसराय के लिए।
शत्रुघ्न प्रसाद सिंह को पार्टी को तो उम्र का ख्याल करना पड़ेगा, सेहत का ख्याल करना पड़ेगा, लेकिन अभी शत्रुघ्न प्रसाद सिंह का दिमाग, ईमानदारी की बात यदि मैं कहूँ आपके स्टूडियो में, तो शिक्षक आंदोलन का जब तक सम्मानजनक हम लोग निष्कर्ष नहीं निकाल लेते हैं और राष्ट्रीय सम्मेलन नहीं कर लेते हैं, तब तक मेरे लिए ये लोकसभा की तैयारी में व्यक्तिगत उतरना,
हम्म।
हम्म।
पार्टी तैयारी कर रही है, ये हमारे लिए अभी लाचारी है।
कन्हैया को आप कैसे देखते हैं?
कन्हैया तो अभी कोई महत्व रहा नहीं बेगूसराय में, तो सवाल ही नहीं उठता है उसके महत्व का, कोई सवाल नहीं, वो आउट ऑफ क्वेश्चन है बेगूसराय के लिए।
हम्म। नहीं, लेकिन कांग्रेस के लिए तो अब लग रहा है कि धीरे-धीरे कद बढ़ता जा रहा है उनका।
कहाँ गया कांग्रेस में तो एन एस यू आई जो है उसका छात्र संगठन, वो तो वहाँ गए थे कि हमको राज्यसभा का सीट मिल जाए, वहाँ तो बड़ी ऊंची महत्वाकांक्षा लेकर के न गए थे और बहुत बड़ी पार्टी कह करके वो गए थे, लेकिन वहाँ उनकी राजनीतिक महत्वाकांक्षा पूरी नहीं हो रही है।
हम्म। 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 हम्म।
उसमें एक से एक घाघ बैठे हुए हैं, वहाँ कन्हैया बेचारा अब कैसे भटक गया महत्वाकांक्षा के कारण।
पार्टी को इसका गम है क्या कन्हैया कुमार के जान? चूंकि बेगूसराय में और कन्हैया कुमार के बारे में कहा जाता है पार्टी ने उसको, उनको बनाया, कन्हैया कुमार को बनाया, और कन्हैया आपकी, आप लोगों की तारीफ भी करते हैं, पार्टी की तारीफ भी करते हैं। आपको लगता है कि उनका जाना पार्टी के लिए एक सेटबैक था?
अब आना सेटबैक था कि जाना सेटबैक था, इसकी व्याख्या दूसरे दिन हम करेंगे। अब उस सेटबैक में हम लोग नहीं जाना चाहते हैं, समझ गए ना। लेकिन वो आया जिस आंधी की तरह, तूफान की तरह चला गया।
एक और चीज़, एक चूंकि जिक्र आपने दिनकर का किया, हम लोग अक्सर बेगूसराय का नाम लेते हैं तो दिनकर की भूमि को ज़रूर याद करते हैं, लेकिन अब दिनकर का गांव हो या शहर से भी कहें तो वो दिनकर की यादों से जुड़ा हुआ शहर दिखता नहीं। अगर आप शहर की परिक्रमा करें तो आपको दिनकर का शहर नहीं दिखता। आ, आप, आप जैसे आप किसी जैसे आप बनारस जाएं तो अगर वो कहते हैं कि शिव का शहर है तो आपको शहर में शिव से जुड़ी हुई बहुत सारी चीज़ें दिखेंगी, उसको उस तरीके से डेवलप किया गया।
गांव भले दिखता है,
लेकिन आप बेगूसराय जाएं तो आपको दिनकर की भूमि जैसी चीज़ें दिखती नहीं।
नहीं,
अब तो मुझे लगता है कि एक मूर्ति, मतलब दो मूर्तियां पूरे शहर में होंगी शायद दिनकर की, इसके अलावा दिनकर की मूर्तियां तक नहीं है शायद।
जस्टिस नहीं मिला, कहने का ये तात्पर्य।
हाँ, जस्टिस तो नहीं मिला और राजनीतिक दृष्टिकोण से अभी तक उनको न्याय नहीं मिला है। अभी हमारा छात्र संघ बरसों से लड़ाई कर रहा है दिनकर विश्वविद्यालय की स्थापना हो, लेकिन अभी तक सफलता नहीं मिली, बहुत आश्वासन के बावजूद। लेकिन आपको हम indramohan जी सिमरिया ले चलेंगे। अब दिनकर जयंती वही सितंबर में हमारा समय आ रहा है। कोई भी घर ऐसा नहीं है जिस पर कि दिनकर की पंक्तियां नहीं लिखी हुई, चाहे हुंकार हो, कुरुक्षेत्र हो, रेणुका हो, और किसी भी बच्चा तक से पूछिएगा तो पूरी की पूरी कविता कंठस्थ सुना देगा। किसी विद्यालय में चले जाइए, बरौनी क्षेत्र में चले जाइए, और केवल दिनकर ही नहीं है, लेकिन जो हमारा सांस्कृतिक विकास हो रहा है और कम साहित्य के क्षेत्र में एक से एक दिनकर के बाद भी लोग पैदा हो रहे हैं। अब जाहिर है जहाँ अब बोल बम का नारा है, बाप रे, जब से दिल्ली में है तीन दिनों से लगता नहीं है। अब लिखा हुआ है कौन, अनिल यादव, अब कार के पीछे लिखा हुआ है मैं हिंदू हूँ, तो यादव कभी मुसलमान होगा? क्या क्या ड्रेस बना करके सड़कों पर दौड़ता है, बाप रे बाप। यह जो लुम्पेन कल्चर है यह गांव में भी गया है। जब ध्यान इस ओर चला गया तो वह दिनकर के कुरुक्षेत्र को नहीं पढ़ने का उसको समय ही नहीं है, वो तो उसी में रहता है। वैसा ही चाहिए उसका हल्का फुल्का जो उ-, उन्माद फैला दे। इसमें हमारी कमी है कि उसकी जो प्रतियोगिता है उसमें हम लोग दिनकर को कहीं खड़े नहीं पाते। लेकिन हमारा कुछ क्षेत्र है जहां आपको हम ले चलेंगे, मौका आ रहा है तो आपको प्रसन्नता होगी।
नहीं, मैं, जैसे आपने अब कह तो दिया कि हम मतलब लोग पढ़ना नहीं चाहते, लेकिन मेरा तो सवाल ये भी है कि सरकार ने पढ़ाना भी तो नहीं चाहा। एक कविता एक क्लास में है, उसके बाद क्या?
अरे जब सरकार पूरे इतिहास को ही बद-, जब इतिहास को ही अब सरकार बदल रही है, जब जन्म मरण और भूत प्रेत का किस्सा दे रहा है पाठ्यक्रम में, सारा एनसीईआरटी का जो वैज्ञानिक और जो खा-, माने साइंटिफिक टेम्पर जिसको कहिए, जो लिखा हुआ है भारत के संविधान के अनुच्छेद 21 में नागरिकों के कर्तव्य में, जब उसको यह सरकार नहीं मान रही है, लेकिन बिहार सरकार पाठ्यक्रम में तब्दीली नहीं ला रही है।
सिलेबस में क्यों नहीं ज़्यादा से ज़्यादा जगह दी गई? हम्म। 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 हम्म।
अभी भी विधानमंडल में घोषणा की गई, विजय चौधरी जब शिक्षा मंत्री थे और अभी वर्तमान भी जो शिक्षा मंत्री हैं, खास करके मुख्यमंत्री, इस बात पर जोर दे रहे हैं कि हम इतिहास बदलने और नई शिक्षा नीति में जो पाठ्यक्रम के बदलाव का इस तरह से चल रहा है, जो तमाम विज्ञान, इतिहास, भूगोल को बदला जा रहा है, इसकी इजाज़त बिहार सरकार नहीं देगी।
हम्म। हम्म।
दिनकर क्या रहीम को हटा रहा है पाठ्यक्रम से, फैज को हटा रहा है पाठ्यक्रम से, नागार्जुन को हटा रहा है पाठ्यक्रम से।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
एक दिन सुन लीजिएगा, दिनकर को समझता है कि कुछ वोट हमारा तुरंत इधर से उधर चला जाएगा, इसीलिए दिनकर पर अभी हाथ नहीं उठाया है। लेकिन आए दिन हो सकता है कि जहाँ दिनकर की कविता उसको लगे कि ये इनकलाब फैलाने वाली कविता है, वहाँ उसको जरूर हटा दे।
ठीक है, सवालों के अंतिम दौर में चलेंगे indramohan सर, लेकिन एक सवाल आपकी छवि को लेकर के कहा जाता है कि हर दलों के लोग आपको सम्मान करते हैं और ये भी कहा जाता है कि कई दलों से आपको ऑफर आया। राजनीतिक सवाल पूछ रहा हूं, कभी ऐसा सच में हुआ क्या कि कई दलों ने ऑफर कर दिया कि शत्रुघ्न बाबू आप हमारे दल में चले आइए, कांग्रेस की तरफ से? अक्सर ये सवाल जेडीयू की तरफ से उठता रहा है।
नहीं नहीं नहीं, देखिए आशीष जी, शत्रुघ्न प्रसाद सिंह को इस राज्य के तमाम राजनीतिक दल जानते हैं कि यह जहाँ है वहाँ नहीं, दुस्साहस ही नहीं किसी ने किया। अफवाह लोगों ने उड़ाया कि कौन अपना दल में जा रहे हैं तो दूसरा दल में जा रहे हैं। मैंने उनको डांट दिया कि मेरे बारे में इस तरह से सुनो भी नहीं, इसलिए साहस ही नहीं किया कि कोई ऑफर कर दे। उस समय तो <laughs> बाबू भोला सिंह जिंदा थे, तो उनका फोन आया सहानुभूतिपूर्वक <laughs> जब मैंने उस समय त्याग पत्र दे दिया था पार्टी से, लेकिन कहा भोला बाबू आप निश्चिंत रहिए, मैं कभी भी कमल छाप को <laughs> जिंदगी में नहीं <laughs> स्पर्श करने वाला हूँ। इसलिए वो सब दुस्साहस किसी ने नहीं किया।
बेगूसराय, चूंकि अब आखिरी सवाल लेते हैं, बेगूसराय, बेगूसराय को लेकर शत्रुघ्न बाबू आपके जहन में क्या आता है? अगर मैं एक शब्द में कहूं कि अब मैंने कहा बेगूसराय, तो आपने सबसे पहले क्या सोचा?
कोई त्वरित टिप्पणी अपने जिले को लेकर के।
मेरा अपना जिला है, मेरी मातृभूमि है, मेरी जन्मभूमि है। यह हमारे लिए गौरव की बात है कि मेरा जन्म, हम सबों का जन्म, अम, बेगूसराय में हुआ है।
नहीं, छवि को लेकर के कैसी छवि आपकी नजर में बनती है?
नहीं नहीं, छवि तो बदरंग हो रही है, लेकिन अभी जब तक हम लोग जिंदा हैं और वहाँ जब तक वामपंथी दल है या और भी जो भद्र पुरुष गांव-गांव में हैं, स्वतंत्रता सेनानियों का वह जिला रहा है। देश की आज़ादी में जो कुर्बानी बेगूसराय, आप जहाँ के हैं मोहन बाबू, वहाँ से लेकर के आप कांग्रेस स्वतंत्रता सेनानियों की सूची देख लीजिए। बिहार में किसी भी जिले, उस समय तो मुंगेर जिला था, मुंगेर में भी स्वतंत्रता सेनानियों का किला के अंदर सूची छपी हुई है। और चलिए बछवाड़ा से लेके आप बंदवार मंझौल तक रामदीरी बिहट की धरती पर आ जाइए, स्वतंत्रता सेनानियों की एक श्रृंखला लंबी बनी हुई है। यह हमारे लिए गौरव है और यह किसी भी राजनीतिक दल के लिए गौरव का विषय है। हमने इतने स्वतंत्रता सेनानियों हमारे जो पुरखे रहे हैं महान, हम उस बनी बनाई धरती पर हमारा जन्म हुआ है, इसलिए उस महान धरती को बार बार हम प्रणाम करते
एक और आखिरी सवाल मेरा कि बेगूसराय धरती कहने से ही बिहार की राजनीति में फॉरवर्ड और बैकवर्ड का की जो चर्चा होती है, तमाम राजनीतिक दल जाति तो कोई छोड़ नहीं सकते और बेगूसराय को कहते हुए वो फॉरवर्ड की राजनीति पे चले जाते हैं। तो आपको क्या लगता है कि बेगूसराय को एक ये इस चीज़ से भी अब आगे उठना होगा, इस सिंबल से
सिंबल में
जी नहीं, जी नहीं, यह गण, यह
भी आगे उठना होगा? बेगूसराय, मुंगेर, मोकामा, आप जैसे कहते हैं लगता है ये फॉरवर्ड का क्षेत्र है।
यह यह गणित कमजोर है। अब जान लीजिए, बेगूसराय में जो मतदाताओं की संख्या है उसमें भूमिहार को छोड़ दीजिए अकेले, बाकी सभी जात मिलकर के बैकवर्ड जो है, पिछड़ी, अति पिछड़ी, अनुसूचित जाति, इनकी संख्या ज़्यादा है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। ज़्यादा है।
और ऐसा ही रिजल्ट आता रहा है।
हम्म।
शत्रुघ्न प्रसाद सिंह की पार्टी का जब Lalu जी से संबंध विच्छेद हो गया, एक साधारण गांव का कार्यकर्ता था जो चेरिया बरियारपुर के माननीय विधायक राजवंशी महतो से कम्युनिस्ट पार्टी के उम्मीदवार, लोकप्रिय ईमानदार उम्मीदवार शत्रुघ्न प्रसाद सिंह हारे और कुशवाहा जाति के राजवंशी महतों को लालटेन छाप पर लोकसभा जीत करके वहाँ की जनता ने भेज दिया।
हम्म।
बताइए, आप तो गंडक के उस पार खाली जलेबारे है, बंदुआर उठाइए जलेबार, पहसारा जलेबार, मंझौल जलेबार, वहाँ चले जाइए खोदाबनपुर मेघौल की धरती तक। इतने जलेबारों ने भी शत्रुघ्न प्रसाद सिंह को नहीं वोट दिया। और जब केवल बेगूसराय क्षेत्र में हम आए, लोगों ने कहा हे बेटा बलिया तलिया छोड़ा, बेगूसराय लोकसभा आज तक नहीं हुआ, और लड़ करके बनाया। तो रामदेरी के भूमिहारों ने कहा जब बेगूसराय बन गया तो आपको हम इस बार ताज पहना दें। ले बलिया बनवाए हम लड़ करके, अब बना दिया मोनाजिर हसन को लोकसभा भेज दिया। शत्रुघ्न प्रसाद सिंह को अधिकांश भूमिहारों ने ही वोट नहीं दिया। हाँ, कुछ ईमानदार भूमिहारों ने वोट जरूर दिया, लेकिन जो मुस्लिम मतदाता, पिछड़ी जात के मतदाता जो कम्युनिस्ट पार्टी के साथ थे, उन्होंने ईमानदारी से वोट दिया। और मात्र भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी बेगूसराय में ऐसी पार्टी है indramohan जी, जिसको अपने समर्थक और अपने कैडर का डेढ़ से पौने दो लाख मत लोकसभा के लिए अकेले है, दूसरी किसी पार्टी को नहीं है। ये कैडर वोट हमारा है।
ठीक है, एक आखिरी सवाल सर, और ये सवाल मौजू इसलिए हो जाता है, लेफ्ट हमेशा विमर्श में तो रहता है, आ, भले आप आ, संसद तक नहीं पहुंच पाते हैं, आपको नहीं लगता कि तमाम कुनबाओं में जो लेफ्ट बटा हुआ है उसको एक मंच पर आना चाहिए और एक पार्टी हो जाना चाहिए?
ये शुरू से कॉमरेड Indrajit Gupta, comrade A V Bardhan दुनिया से चले गए और आज भी कॉमरेड डी राजा हमारे कई सम्मेलनों में, जैसे एटक के कॉमरेड गुरदास दास गुप्ता थे कि मजदूर आंदोलन को एक साथ आ जाना चाहिए, छात्र आंदोलन को एक साथ आ जाना चाहिए, उसी तरह से लाल झंडा उड़ाने वाले जो अलग अलग अपने आप को नेता सब बनाने के लिए अलग अलग लड़ाई लड़ रहे हैं, इससे कोई सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और व्यवस्थागत परिवर्तन नहीं आ सकता है आमूलचूल। इसलिए तमाम वामपंथी दलों को एक साथ आ जाना चाहिए और तभी नया भारत, नया समाज का निर्माण करने में हम सफल होंगे।
चलिए, तो हमारे साथ थे शत्रुघ्न प्रसाद सिंह, पूर्व सांसद और कम्युनिस्ट पार्टी के दिग्गज नेता। हमारे और इंद्रमोहन जी के साथ आप ये चर्चा देख रहे थे। ये चर्चा आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा और आपका स्टूडियो में वक्त देने के लिए सर बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत आप दोनों का और बार बार धन्यवाद देते हैं। अभी तो इतना लोकप्रिय ये बिहार तक हो गया है जो बाकी सब लोगों को इन्होंने पीछा छोड़ दिया। आगे बढ़ते रहिए, यही शुभकामना है।